हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे जवानों और पूर्व सैनिकों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। जवानों पूर्व सैनिकों के लिए OROP implementation, MSP जो काफ़ी टाइम से चल रहा है दोस्तों, उसके ऊपर अभी क्या अपडेट है, increase in pension, disability pension के ऊपर जो है अभी जो लेटेस्ट जो है मुद्दे उठाए गए हैं उसके बारे में बात करेंगे। और दोस्तों इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि अभी ये वाले प्रॉपर मुद्दे जो अभी मेजर साहब ने एक बार फिर से उठाए हैं। हम बात करेंगे दोस्तों इसमें क्या-क्या पॉइंट्स हैं और किस तरीके से इसको जो है आने वाले टाइम में इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। तो दोस्तों देख सकते हैं ये एक लेटेस्ट लेटर जारी हुआ है और आप इसमें देख सकते हैं कि बहुत सारे मुद्दे हैं जो कि pensioners के, एक्स सर्विसमैन के, जिनको उठाया गया है। और इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे पहला इम्प्लीमेंटेशन ही है full OROP का जो कि मेजर साहब ने उठाया है इसको, और ये लेटर भी ऑलरेडी जो है शेयर किया गया है। उसके अलावा constitution of ex serviceman commission, और वो कमीशन ऐसा होगा जो कि जिसमें कि एक्स सर्विसमैन ही उसको हेड करेंगे। इसके अलावा दोस्तों second assured career to all defence personnel, सभी को जो है एश्योर्ड कैरियर मिलेगा जितने भी डिफेंस पर्सनल हैं through the act of parliament. और इसके अलावा दोस्तों it should be mandatory to have members from armed forces committee. इसमें सबसे मेन चीज़ ये है कि जो भी कमेटी बनेगी उसमें जो है जो उसके मेन पर्सन होंगे वो एक्स सर्विसमैन होने चाहिए, क्योंकि वही जो है एक्स सर्विसमैन की प्रॉब्लम्स को समझते हैं और वही इसको जो है ज़्यादा अच्छी तरीके से हैंडल कर सकते हैं। इन्हेंसमेंट ऑफ पेंशन्स ऑफ, इसमें जो अलग मुद्दे और भी हैं इसमें कि pension की इन्हेंसमेंट जो कि defence widows, reservist inquiries, ex serviceman pension, इन सब के बारे में भी जो है किया गया है। इसके अलावा दोस्तों echs में सफिशिएंट फंड होना चाहिए जिस, और इसके लिए भी एक कमेटी बैठनी चाहिए जो कि ये मेक श्योर करें कि जो echs के जितने भी मेंबर्स हैं उनको प्रॉपरली जो है उनकी केयर की जाए और उसमें प्रॉपर फंड्स होने चाहिए कि अगर किसी का भी इलाज करवाना है तो प्रॉपरली हो सके। दोस्तों ऐसे तमाम बहुत सारे 10-15 मुद्दे हैं जिनके ऊपर जो है अभी, आ, लेटर जारी किया गया है और जिनको इम्प्लीमेंटेशन कराने के लिए जो है काम किया जा रहा है। दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट सभी जवानों पूर्व सैनिकों के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.